Hello guys, this is Akhil Roy and you are watching VHU Part Sala और मैं आपका English Commenter और मैं आपको पढ़ा रहा था Vocabulary sections तो आज भी हर बार की तरह इस बार भी है मैं आपको VHUBA entrance को centralized करते हुए और बाखी सारे examination को centralized करते हुए उन सबको ध्यान में रखते हुए जैसे कि मैंना पहले भी बताया था कि vocab is very important तो आज भी हम vocab पे ही बात करेंगे आपके नहीं साइड में आपके साइड लाइफ साइड में होगा जब आप विडियों देखेंगे तो इस आप बात करने वाले हैं फॉस्ट इस और इस रेकलिस थर्ड वन इस ग्रॉल आपको भरोसर दिलाता हूँ कि अगर आप इन चार वर्ड को अच्छे से पढ़ेंगे तो इससे आप नहीं नहीं वर्ड सिखेंगे आपको तो वह वैसे ही वर्ड हैं जो आप इस बात पर ज्यादा जोर नहीं डालें कि क्यों पढ़ा जा रहा है कौन से वर्ड क्या यह इंपॉर्टन है और जो भी वर्ड आपको बताया जा रहा है यह मंदारी से उनको याद करें तो डेफिनेटली एक्जामेनेशन पर बहुत इंपॉर्टन होते वाल हैं यह बाते तो बात में होती ही रहेंगी मैं भी यही हूँ आप भी यही हैं तो हमेशा बात करते हैं निर्भिक हिंदी में जिसको डर ही नहीं लगता जो बहुत सासी होता है वो वो होता है ओडेसियस इससे रिलेटेड जो वर्ड्स है जो इसके सिमिलर है मेनिक में वो तो पहला फिरलेस हो जाएगा हां बोल्ड हो जाएगा मैं वर्ड मैं आपको दे रहा हूं वो है इंट्रैपिड एंट्रैपिड है इंप्यूदमें थैं अस्रांट्री है और एक नया वर्ड है ब्रेजल प्रेजन नया वर्ड है और यह पिछले ही बार जब CZF के एक्जाम तो उसमें पूछा गया था तो ब्रेजन बहुत इक्पॉर्टेंट है और सब को ध्यान में रखते हुए मैंने जो पेपर्स बनाए है और जो वर्ड जो इसे के लिए मैं आपको देने की कूसिस कर रहा हू आपको ड़ने की जबर नहीं है की यह यह वर्ड वाकई वेनिफ़ीस और इसके एंटोनीम की बात कर ले रहे हैं मैं एंट लिखता हूँ हमेशना एंट का चीटी नहीं नमझे आप एंटोनिमस आप समझदार है समझ भी रहांगे एक तो पहला आप फियर्फूल तीमीड दरपोग जीसे कहते हैं कवर्ड पैस्पूल और एक है पुशीलैनिमस तो लास्ट है तो इसके एंटोनिमस हो जाएंगे फियर्फूल टीमेड कवर्ड बैस्पूल पुशीलैनिमस और डिफेड़न तो ओडिसियस से अल्मॉस्ट हम दस नए वोड्स की कहा हैं तो यह बहुत यची बात है और आई होब ओडिस्यस से आप सिंदेंस यूजिस करेंगे जैसे इंट्रैपिड को याद रखें इंप्यूट्मेंट को याद रखें ब्रेजन इफ्रॉंट्री यह बहुत ही होड्स जिसे हम कहते हैं के द्रिश्टी कुट से जिसे हम कहते हैं कि इस आप इंपोर्टन वर्ड्स ठीक हैं तो यह हैं वो सारे तो ओडिस्यस खतम हो गया पेशmost अ कि नेश्टुर्ट इसम्म है उपने सबसें थे में में एंछ ध्रें श्राख पर्ली मेंangen श्राबिए होती है एक चलाक वैसे होटे चुह अपने मतलब के लिए चला भी करते हैं और दूसरों को हमीशा दोकें रखकिन रिह से हम हिंदी में कहते हैं धूर्धप भी चलाक लेसे हैं थो अगोत हमस्क्यूल का मतलब भी अब उसी धूर्थ से लिरहेंगे तो इससे इसका स्रीनों बन जाएगा पहला तो स्रीवड दूसरा वल्पाहिन जो लोबिडी के दिमाग वाला हो वल्पाहिन हो जाएगा फिर आपका वाइज हो जाएगा सेजेशियस हो जाएगा प्रियूडेंट हो जाएगा कहनी हो जाएगा कहनी हो जाएगा कहनी हो जाएगा विटी विटी आमतोर पे वैसे लोगों को कहा जाता है जो हाजिर जवाब होते हैं और जो विटी जो लोग होते हैं वो धूर्थ होते हैं जूर्थ बात को भी कुछ इस तरह से डिफाइन करके बताते हैं और जूर्थ बात को भी कुछ इस तरह से आपके सामने बताएंगे जैसे लगे के मानू सच ही है, तो विटी होते हैं पैसे लोग। So these are the senobils and its end to ease पहला तो वो हो जाएगा innocent Next one is gullible जो बच्छडे की एकदम समान है, बच्छडे आप देखती होंगे गाय के जो बच्छडे होते हैं बहुत प्यार होते हैं बहुत इनिशिंट लगते हैं तो gullible का sense वो है, वल्पाइन जो लोमडी के दिमान ले करके पैदा हो आया यानि लोमडी बहुत ही जानवरों के सबसे चलाक और धूर्द जो होती हैं आपने आंदोर पे बहुत साथे stories भी सुनी हुई है तो वल्पाइन उससे रिडिटेड है, वल्पाइन हो गया फिर आप लेस हो गया अच्छा इसमें मैं एक और वर्ड यूस कर गता हूं यहां आर्ड फूल राइट और एक और है क्राफ्टी क्राफ्टी व्ल्पाइन शुर्ण है यहां व्ल्पाइन व्ल्पाइन वेटर है रहेकलेस रहेकलेस पर बात करते पर पहले मिटा लेने जादा बेतर रहेगा है ना आज कर शचन्टी बढ़ेंगे एंगे पता है किसको हमसे कादुसमनि हो जाते है रेकलेस हम तो यह मारकर फिरेकलेस ही हो गया आभी मेरे हाथ में पढ़ा है रेकलेस हो गया बेचैन हो गया चाले के लेद्गा तो इसका साइन हो जाएगा पेला तो हुआ है और रेकलिस मतलब तो लापरवा परवा रेस्पलेस का मतलब बेच्छा ए और एकलिस का मतलब होता है लापरवा तो पहला तो केरलेस हो जाया कि अग्लीजन दो जाएगा थोड़ ले सो जाएगा उसके बाद इनकंसिटरेट इनकंसिटरेट इसका एंटो हो जाएगा पहला तो के पहला केरफू हो जाएगा फिर कॉजियस हो जाएगा फिर कंसिटरेट हो जाएगा कंसिटरेट हो जाएगा फिर एक नाया वर्ट जो है ही ही फूर पिजिएगा तो रेकलेश का सेमों केर लेजिंट तो इनकंसिटरेट्ट तो नहीं बस हो जाएगा कियरफून कॉजियस जो हाँ चीजों को लेकर कि कॉजियस है फिर उसके बाद कंसिडरेट फिर उसके बाद हीड़ फूर्ट इस आदो वर्ड्स ठीक है जो रेकलेस को डिफाइन करते हैं रेकलेस के सेनों और एंटों को बताते हैं तो खतम ये फिर इसके बाद हमें आते हैं ब्रॉल उयरैवार्ण जो वर्ड है इससे हम कभी काफ़ी।ं नकी मिसमें विकिते कि गवाथ है तो भुश्मधातों में मतलब क्या होताहा ब्रॉल ब्रॉल का मतलब वही होता है जो आम तोर प्राइब को कहते है ना ब्रॉल ब्रॉल का मतलब होता है जगड़ा है ना और जगड़ा आम है तो इसका साइनो इससे कई नए वर्ड समसीखें गया एक तो सुर्वाज से इजी से करते हैं फाइब क्वायरेंट के स्पेनिंग ठोड़े चेक कर लिजाएगा जर तलत होगा तो फिर करेक्ट कर लिजाएगा प्रीज फिर उसके बाद डेस्कॉर्ड डिस्ट्यूट ड्वेल अल्टरकेशन यह बहुत इंपोटेंट है अल्टरकेशन अल्टरकेशन अस्कॉफ स्कॉफ अस्करमिस अस्करमिस अस्टफल फ्यूड तो यह देखें आप इससे काफी नय वर्ट सीखने वाले हैं अल्टरकेशन, स्टफल, फ्यूड, स्कॉफ, स्करमिस, डिस्कॉर्ड इनका भी मतलब यही है इनका भी मतलब ब्रॉट का मतलब जगड़ा होता है और स्टफल का मतलब जगड़ा अल्टरकेशन सब का सब जगड़ा को ही बताते हैं तो इसके एंटोनिमस देश लेता है डिस्कॉर्ड काउल्टा होता है कॉमकॉर्ड एमियेबल कॉर्टियस एमिकेबल हार्मणी इसके एंटोनिमस के तौर पे हम इनको याद रख सकते है क्या होता है एमियेबल वैसे लोग होते जो मिल अनसा होते है जो जब आप प्यास से किसे से बात करते हैं तो देश लूग कंडिशन की कोई जगडा होगा तो इसका एक उपोसीट के तौर पे एक अन्टोनिमस के तौर पे हम अमियेबल, कॉर्टियस, अमिकेबल, अमिकेबल, फ्रेंडली, हार्मणी, कॉंकर्ट these are the words which can be used as antonymus So these are the four words which I had to teach you and I hope that the section is gonna be very very fair और आपने काफी कुछ सीखी होगी नहीं नहीं वर्सीख होंगे तो I hope अगर आपको अच्छी लगई एंवीडियो तो please do share, do like, keep learning hard and the most important, keep using these words in your sentences while when you speak, कम से कम इन वर्स को यूस करें क्योंकि these are the most important factor और जब मैं इसको पढ़ा रहा हूं तो मेरा एक मात रिवीजन यही है कि जब आप चीजों को लिख रहे हैं और लिख की याद कर रहे हैं तो उसका correct uses होना बहुत important है तो with that, with that sentences I just wrap up this class, hope it will definitely help you in your future and thank you very much, goodbye